Friends welcome to my YouTube channel online fast तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि भाई आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। फाइनली जो आपकी यूपीएससी की वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है? बट यहाँ पर एक चीज़ जान लेते हैं, अभी खुश मत होइए, वैकेंसी आई बस किस किस प्रकार की वैकेंसी है, ठीक है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात करेंगे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कि भैया फॉर्म अप्लाई कैसे करना है, कौन सी डेट है आपकी फॉर्म अप्लाई किस डेट से आप, आपके शुरू हो रहे हैं और एज लिमिट क्या चाहिए आपकी और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होने वाली कौन कौन एलिजिबल रहेगा इस फॉर्म को भरने के लिए, फीस कितनी होने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार का रहेगा। अगर ये सारी चीज़ें जानना चाहते हो तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे, ठीक है। और यदि फ्रेंड्स आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस प्रकार से जो भी सबसे पहले जॉब से रिलेटेड वैकेंसी आती किसी प्रकार का अपडेट तो वो चैनल पर मिलता है बिल्कुल रियल एंड ऑथेंटिक जानकारी के साथ। तो चैनल को सारे के सारे भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, और बिना ताकि कोई भी के लिए एलिजिबल पाया जाता तो फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ठीक है। फ्रेंड्स मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये कहूँगा कि भाई वीडियो उनके लिए है जो जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर रखा है ना, उनके लिए नहीं है, फ्रेशर के लिए नहीं है। फ्रेशर इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकता, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोल रहा हूँ, कभी बाद में बोलो कि टाइम वेस्ट कर दिया, ठीक है। ये सिर्फ sports quota के लिए, यानी कि जिसके पास खेल का सर्टिफिकेट है, जिसने नेशनल खेल खेले हुए हैं, उनके लिए वीडियो है, ठीक है। वही वीडियो उसी मतलब वही स्टूडेंट वीडियो को देखें या कैंडिडेट, अदरवाइज अदरवाइज आप स्किप करके जा सकते हो। अगर जानकारी चाहिए तो आप जरूर वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो भाई स्पेशल बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षित नागरिक पुलिस के पदों पर कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर कुशल खिलाड़ी यानी मेधावी छात्र जिन्होंने स्पोर्ट्स लेवल का नेशनल लेवल के गेम्स खेले हुए हैं उनके लिए है। तो वीडियो बने रहिए, यदि आपने गेम किसी प्रकार का है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं भैया सबसे पहले इसमें सैलरी कितनी होने वाली है, पुलिस वेतन जो आपकी बीस हजार ग्रेड पे दो हजार के समथिंग रहने वाला है। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपकी कुल पद कितने हैं, मतलब कितनी पोस्टों पर वैकेंसी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो है पाँच सौ चौंतीस पद हैं। अगर बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर पुरुष पाँच मतलब तीन सौ पैंतीस हैं, महिला की बात करें वन नाइन नाइन यानी कि एक सौ निन्यानवे है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार से है। तो यहाँ पर कुशल खिलाड़ी के कोटे के इन पाँच सौ चौंतीस पदों के सापेक्ष तीन सौ पैंतीस पुरुष हैं और एक सौ निन्यानवे महिलाएं। खिलाड़ियों का चयन नियमित किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं पुरुष खिलाड़ियों की संख्या कितनी है। तो संख्या भैया ये है, तो एक बार यहाँ पर जान लेते हैं कि जो हमारा वो रहेगा मतलब किस खेल का विधवा मतलब नाम क्या रहेगा, ठीक है। देखो वाटर स्पोर्ट्स से आपने खेल मतलब नेशनल्स किया हो, सर्टिफिकेट हो, तो आपकी इसमें बयालीस है। वॉलीबॉल है, बास्केटबॉल है, है ना, कबड्डी है, फुटबॉल है, टेनिस, टेबल टेनिस है, बैडमिंटन है, हॉकी है, इस प्रकार से देख सकते हैं। अगर आपने इस लेवल से मतलब इन जो पोस्ट है इससे अगर आपने खेल किया है, कर रखा है, कुश्ती वगैरह ये, ठीक है, शूटिंग, तो आप फॉर्म भर सकते हैं मतलब, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो है तीन सौ मतलब ये जो है पुरुषों का लिए है ओनली। ये जो खेल है, अगर इस खेल में किसी ने भी कर रखा है आपने इन खेल में से, ठीक है, तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तीन सौ पैंतीस पद हैं पुरुषों के। अब बात कर लेते हैं भैया मेल, तो मेल के लिए वॉलीबॉल है, बास्केटबॉल है ना, कबड्डी है, टेनिस, टेबल टेनिस है, बैडमिंटन है, तो हॉकी, ये वाली इस प्रकार से अगर आपने इसमें से कर रखा है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, जो कि वन नाइन नाइन यानी कि एक सौ निन्यानवे पद आपके हैं, देख सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, वैसे तो मैं बताऊंगा कहाँ से डाउनलोड करना है पीडीएफ, ठीक है, इस प्रकार से। अब बात कर लेते हैं कि भैया इसमें जो है आपका किस प्रकार से जो इसमें सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। पहले चलिए डेट की बात कर लेते हैं, कब से फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं। आवेदन जो है भैया आपके आवेदन प्रारंभ होने की तिथि वो एक अक्टूबर है, ठीक है। और यहाँ पर आवेदन करने की अंतिम तिथि वो इकतीस अक्टूबर, यानी कि वन मंथ आपके पास है, वन मंथ तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और शुल्क जमा करने की भी अंतिम तिथि जो है इकतीस अक्टूबर ही होने वाली है, ठीक है। I hope यहाँ पर डेट भी क्लियर हो गई होगी। बात कर लेते हैं कि भैया आवेदन शुल्क यानी कि इसमें फीस कितनी लगने वाली है, ठीक है। इस भर्ती प्रक्रिया हेतु सभी श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए आवेदन शुल्क चार सौ रुपये रहेगा, रुपये चार सौ रुपये रहेगा, ठीक है। निर्धारित किया गया आवेदन शुल्क भारत स्टेट बैंक एसबीआई की निर्धारित शाखा के माध्यम से लेखा शीर्षक इतने इतने पर जमा किया जाएगा। शुल्क जमा करने हेतु चालान प्रारूप इतने में संलग्न है। मतलब कुल मिलाकर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होने वाला, कोई भी प्रकार, किसी भी प्रकार का कास्ट हो, किसी भी प्रकार से, मतलब एससी हो, ओबीसी हो, जनरल हो, कोई भी हो, किसी भी प्रकार की कोई छूट नहीं है, चार सौ रुपये देने ही पड़ेंगे, इसमें ये कहा गया है, ठीक है। कोई भेदभाव नहीं किसी भी कैटेगरी से, मतलब ठीक है, जातिवाद से सबको वही चार सौ रुपये पे करने हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, इसमें फॉर्म कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो बात कर लें, भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए या सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण हो। देखो भाई, बारहवीं तो चाहिए चाहिए, ठीक है, और साथ ही में आपको जो है प्लस स्पोर्ट्स का मैं बताने वाला हूँ नेशनल का चाहिए, स्टेट का चाहिए। गेम मैंने बता दी कि अगर आपने उन गेम से कोई सर्टिफिकेट लिया है या उसमें प्रतिभाग लिया है तो भाई अगर क्वालिफाई हो जाते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है, ठीक है। नेशनल्स का हो, मैं बताने वाला हूँ किस प्रकार का चाहिए, और स्पोर्ट्स साथ में गेम का, तो आप फॉर्म इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आपका किस प्रकार का होना चाहिए। देखो आपको जो है यहाँ पर बात कर लेते हैं निम्नलिखित स्पर्धा जो प्रतिभाग लिए हों। यहाँ पर नेशनल खेल्स, national champion, junior senior, foundation cup national junior senior, अभिलेख भारतीय अंतर्राष्ट्रीय चैंपियंस, अखिल भारतीय अंतर्राष्ट्रीय अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट, है ना, और विश्व स्कूल खेल और राष्ट्रीय विद्यालय खेल, है ना, अखिल भारतीय पुलिस खेल प्रतियोगिता, मतलब ये प्रकार के खेल हैं, ठीक है। अगर इसमें आपने स्पर्धा में प्रतिभाग किया है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, या वो गेम मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि भैया आयु, आयु की कितनी, मतलब एज कितनी होने वाली। देखो मिनिमम 18 से और 22 साल, यानी कि इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। यानी कि देखो अभ्यर्थी ने दिनांक 1/7/2022 को 18 की आयु, 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और 22 से अधिक आयु न हो, मतलब 18 से कम ना हो और वायु से वो बाई सॉरी 22 से अधिक ना हो, यानी कि यहाँ पर जो है 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 22 से अधिक न हो, ठीक है। अर्थात अभ्यर्थी का जन्म जो है दो द, मतलब दो सात दो, दो हजार बीस, मतलब दो हजार तक पूर्णतः दिनांक 1/7/2004 के बाद का न हुआ। आप अगर आपकी 18 से 22 साल के बीच में अगर एज है तो फॉर्म को अप्लाई इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बोला हुआ है। बात कर लेते हैं भर्ती की प्रक्रिया क्या रहने वाली है भैया। देखो यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस कुशल खिलाड़ियों की भर्ती एवं बिना पारिप्रतिनिधित्व नियमावली के अधीन किया जाएगा 2021 के, है ना। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं फ्रेंड्स आप लोगों का जो इसमें शारीरिक क्या रहने वाला, मतलब कुछ फिजिकल वगैरह भी हुआ है, ठीक है। शारीरिक विभिन्न खेल स्पर्धाओं में कुल कुशल खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर सीधी भर्ती अभ्यर्थी खिलाड़ी किसी भी शारीरिक परीक्षा परीक्षण ऊंचाई सीने की माप वजन में मुक्त होगा, ठीक है। तो ये भी हो गया भाई। अब बात कर लेते हैं कि इसमें जो है आपका चयन किस प्रकार किया जाएगा, तो ध्यान से पर पॉइंट की, तो अभिलेखों की संविभाग से पश्चात इसमें सफल पाए गए अभ्यर्थियों से खेल कौशल परीक्षण समिति के समक्ष अपने खेल कौशल का प्रदर्शन करने की अपेक्षा की जाएगी और अभ्यर्थी की कुल संबंधी जो है कौशल का गहनता से परीक्षण किया जाएगा। ठीक है, कौशल जो खेल कौशल परीक्षा अंक होगा वो 80 नंबर का होगा, जिसमें से आपको 50 अंक अथवा अधिक अंक पाने वाले अभ्यर्थी उपयुक्त तथा और 50 से कम पाने वाले अभ्यर्थी अनुपयुक्त होंगे। यानी कि 80 कुल मिला के यहाँ पर 80 का आपका होने वाला है खेल कुशल, और इसमें से अगर आप 50 नंबर लाते हो हो जाओगे सिलेक्शन के लिए। और बात कर लेते हैं अगर 50 से कम मार्क्स लाए तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो आप इस कॉलम में देख सकते हैं जो कि 4.4 का ये कॉलम, ठीक है, इस प्रकार से आपको इसमें कहा गया। नीचे कॉलम में आएगा खेल कौशल परीक्षण में उपयुक्त पाए गए अभ्यर्थी को अगले चरण के लिए भेजा जाएगा। अभ्यर्थी को समिति द्वारा अनुयुक्त घोषित किए जाने के उपरांत दोबारा चयन प्रक्रिया में शामिल नहीं किया जाएगा। जो भाई एक बार फेल यहाँ पर हो गया, ये नंबर 50 से कम ले आया तो वह यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, उसको कोई मौका नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से देख लेना। ठीक है, तो ये रहा भाई आपका समथिंग, यहाँ पर आपको 50 नंबर प्राप्त करने हैं और विभाजन इस प्रकार का होने वाला है। खेल कौशल परीक्षण समिति द्वारा लिए जाने वाला परीक्षण तथा चयन समिति द्वारा परीक्षण के समय दिए जाने वाले अंकों का मानक पूर्ण सौ होगा। ठीक है, जिसमें खेल परीक्षण का 80 हुआ था, जो मैंने ऊपर बताया था, मिनिमम उसमें क्वालिफाई करने के लिए 50 मार्क्स चाहिए। खेल प्रमाण पत्रों का मूल्यांकन, खेल जो आपके सर्टिफिकेट वगैरह है, चरित्र प्रमाण पत्र, जो भी डॉक्यूमेंट्स रहेंगे उसके 20 अंक रहेंगे, कुल मिलाकर 100 अंक यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो वही यहाँ पर इस प्रकार से है। और अब बात कर लेते हैं चयन सूची। देखो भाई, ये आप वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, मतलब लेंदी, तो आप खुद ये चीज़ें पढ़ सकते हो और अच्छे से यहाँ पर बस मुझे जो मतलब मेरा काम था आप लोगों को अपडेट करना है कि भाई आप फॉर्म अप्लाई कर देना अगर आपने नेशनल से sports quota से किसी भी प्रकार से जो खेल में प्रतिभाग लिया है और आपके पास उसका सर्टिफिकेट है, आपने ट्वेल्थ पास कर रखा तो इजीली फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अंतिम चयन सूची बनने के लिए जो है खेल कौशल परीक्षण में उपयुक्त पाए गए अभ्यर्थियों को खेल कौशल जो है परीक्षण समिति एवं चयन समिति द्वारा किए गए अंकों का योग किया जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से यार कोई इतना वो नहीं है, इजी है। ठीक है, वहाँ पर जो भी प्रकार के स्टेप होते हैं वो फाइनल क्वालिफाई करते जाइए और इजीली आपका वहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें थी। एक बार फिर से इस notification को देख लेना, मैं बताता हूँ कहाँ से आपको ये मिलने वाला है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये notification आपको कैसे डाउनलोड करना हो, आपको सीधा सा यूपी पुलिस की ऑफिशियल साइट पर जाना है। ऊपर ही देख सकते हैं यहाँ पर जो है सूची विज्ञप्ति तो 28/9 को यहाँ पर जारी कर दी गई, यानी कि देर रात ये नोटिस जारी किया गया। तो आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने notification डाउनलोड हो जाएगा। I hope की वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक, यदि आप चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।